हेलो my dear students, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि एग्जाम के लास्ट समय में आप तैयारी कैसे करेंगे जिससे आपका अच्छा खासा मार्क्स आ जाए, यानी कि जिसका मनचाहा मार्क्स आ जाए। कोई 90% प्लस चाहते हैं, कोई 95% प्लस चाहते हैं, कोई टॉप करना चाहते हैं, कोई 60% प्लस करना चाहते हैं, तो आपका वो इच्छा कैसे पूरी हो सकता है यदि आप इस इस प्रश्न को अच्छे तरीके से फॉलो करते हैं। मैक्सिमम स्टूडेंट का ये अच्छा प्रश्न रहा है जो कि बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझे पूछा, तो मुझे लगा कि एक वीडियो बना करके ही सारे सवालों का मैं जवाब दे दूं। देखिए, सबसे पहला सवाल जो कि बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझे पूछा है कि सर अभी टाइम में, मतलब ये लास्ट समय में कितने घंटे Study करें, ठीक है। तो पहला प्रश्न, ठीक है, मैं ये छठों प्रश्न का आपको उत्तर देने वाला हूं। एकदम बहुत ही जबरदस्त वीडियो, आप बने रहिए वीडियो के साथ। तो देखिए, कितने घंटे Study करें, तो ध्यान दीजिएगा, सबसे बड़ा चीज होता है कि Study करने का मतलब है कि आप जब Study कर रहे हो तो उस समय आपका मोबाइल हो, हर चीज आपका ऑफ होना चाहिए और उस तरह से Study करिए ताकि आपका पूरा माइंड Study में ही जाए, ठीक है। तो इससे अगर आप इस तरह का Study करते हैं तो हमको लगता है मैक्सिमम एट आवर्स Study काफ़ी है। एट आवर्स, उसमें खाना पीना खाना बहुत सारा काम है, ठीक है। तो एट आवर ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप अगर करते हैं, अगर अभी आपका कोचिंग नहीं है तो एट टू टेन आवर्स, इससे ज़्यादा आप नहीं पढ़ सकते एक दिन में। अगर कोई स्टूडेंट्स कहता है कि हम पंद्रह घंटे पढ़ते हैं, बीस घंटे पढ़ते हैं, तो it's wrong, ये गलत है, ऐसा नहीं हो सकता, never, it is not possible, ठीक है। तो आप मिनिमम एट आवर्स पढ़िए और मैक्सिमम टेन आवर्स, ठीक है। तो इतना आपको पढ़ना है, तभी जाकर के आप एग्जाम में अच्छा कर सकते हैं लास्ट समय में। अब देखिए, किस समय Study करें, बहुत बड़ा प्रश्न है, बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझे पूछा है कि सर किस समय Study करें। तो मैं आपको बता दूं मेरे दोस्त, Study करने का कोई टाइम नहीं होता है। जो भी टाइम टेबल बनाते हैं ना, चार बजे ये करूंगा मैं, पाँच बजे वो करूंगा, तो वैसा कुछ नहीं। जिस समय आपका माइंड ज़्यादा एक्टिव हो, मतलब आपको लग रहा है कि नहीं इस समय हम अच्छा कर सकते हैं। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट को लगता है कि नहीं सुबह ज़्यादा अच्छा कर सकते हैं, कोई जरूरी नहीं कि सुबह ही पढ़ना है, आप शाम में भी पढ़ सकते हैं, दोपहर में भी पढ़ सकते हैं। लेकिन हाँ, सुबह ऐसा देखा जाता है कि सुबह का जो माहौल होता है, जो वातावरण होता है, वो थोड़ा सा शांत होता है। इस वजह से क्या होता है कि और जब सो करके हम जगते हैं ना, तो सारा माइंड मेरा रिफ्रेश रहता है, तो उस समय ज़्यादा याद होता है, ये देखा गया, ठीक है। तो कोशिश करिए कि सुबह भी अगर आप पढ़ सकते हैं तो पढ़िए, नहीं तो पढ़ने के लिए हर एक टाइम इंपॉर्टेंट है। जिस समय आपका मूड अच्छा हो उस समय आप पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। तो यह प्रश्न का भी आपको आंसर मिल गया होगा, उम्मीद करते हैं। अब कैसे Study करें, Study करने का क्या तरीका होना चाहिए, तो विशेष के लिए मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूं, मैं Study करने का पांच तरीका बताया हुआ हूं, उसको अगर देख लेते हैं तो अच्छी बात, नहीं तो इसमें थोड़ा सा मैं बता रहा हूं कि Study करने के लिए आपको क्या करना है कि मतलब एकदम पूरा माइंड उसी पर रखना, इधर उधर की बातें नहीं होना चाहिए, किसी से उस समय बातें नहीं करिएगा, मोबाइल को ऑफ कर, कर लीजिएगा और इधर उधर कोई उपकरण आपको नहीं चलाना है, सिर्फ और सिर्फ आपका माइंड उसी पर होना चाहिए और एक समय में एक ही सब्जेक्ट पढ़िएगा, दूसरा तीसरा सब्जेक्ट नहीं पढ़ना है। और जो अभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है उस पर ज़्यादा ध्यान देना है, और जो ज़्यादा आपको समझ में आ रहा है और जो ज़्यादा समझ में नहीं आ रहा है उसको अभी छोड़ देना है। मतलब कोशिश करना है कि वैसे चीज़ को ज़्यादा आप पढ़ें जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आपको मैंने ये बता दिया कैसे पढ़ें। अब देखिए क्या खाएं, बहुत बड़ा प्रश्न है ये भी, बहुत सारे स्टूडेंट ने पूछा कि सर अभी एग्जाम के टाइम में हमको क्या खाना चाहिए, क्योंकि खाना भी इंपॉर्टेंट है। यदि मान लीजिए आप आ, कुछ अलग अलग चीज़ें खा लेंगे तो क्या होगा, उससे भी आप बीमार पड़ सकते हैं, और बीमार पड़ जाइएगा तो फिर क्या होगा कि आप पढ़ाई अच्छे तरीके से नहीं कर सकते। तो इसलिए आपको क्या खाएं तो ध्यान दीजिएगा, आपको अभी खाने में कोशिश करना है कि ऑयल वाला जो चीज़ें हैं उसको कम से कम खाएं। जैसे मान लीजिए ज़्यादा ऑयल वाला सब्जी नहीं खाना है, मीट मछली मांस ये सब आपको बहुत ही न्यूनतम खाने का कोशिश करना है इस समय, क्योंकि उसमें ज़्यादातर तेल होते हैं और तेल वाले सामग्री को आपको बहुत कम खाना है यदि माइंड को एक्टिव रखना है तो, ठीक है। इससे आपका लीवर सिस्टम भी सही रहेगा, नहीं तो लीवर में भी आपको प्रॉब्लम हो सकता है यदि तेल वाला सब्जी अभी ज़्यादा आप खाएंगे। तो कोशिश करें कि अभी आपको क्या करना है, हरी साग सब्जी ज़्यादा खाना है और मतलब दूध खाना है आपको, मतलब ये तेल वाला सामान बहुत ही कम खाना है आपको, कोशिश करिएगा ये, ठीक है। मीट मछली मांस को बहुत मतलब थोड़ा सा कम कर दीजिएगा, कंट्रोल में अभी उतना नहीं खाना है। और खाना जो खाना है वो हल्का हल्का खाना है, तीन बार खाना है, थोड़ा थोड़ा खाना है, पूरा पेट भर के नहीं खा लेना है जो कि हमको नींद आ जाए, थोड़ा सा कम ही खाना है, ऐसा लगे कि मतलब खाना खा करके भी हम दौड़ सके उतना ही खाना है, ठीक है। तो ये हो गया। और अगला प्रश्न है सर कितना देर सोए, बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझे पूछा कि सर कितना देर सोए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न ये रहा है कि सर सारा चीज़ तो हम कर लेते हैं बट सोए कितना देर। तो मैं आपको बता दूं कि जो एक ह्यूमन के लिए जो एक सोने का फिक्स टाइम है वह है सिक्स से सेवन आवर्स, ठीक है। इससे ज़्यादा आपको नहीं सोना है, ठीक है। मिनिमम आपको छः आवर्स से कम भी नहीं सोना है और सेवन आवर्स से ज़्यादा भी नहीं सोना है, याद रखिएगा छः से कम भी नहीं सोना है और सात से ज़्यादा भी नहीं सोना है, ठीक है। अगर आप नहीं सोओगे तो उसमें भी आपका तबीयत खराब हो सकता है, स्वास्थ्य खराब हो सकता है, इससे भी आपका एग्जामिनेशन में रिजल्ट खराब हो सकता है, ठीक है। तो आपको सिक्स टू सेवन आवर्स यानी कि मिनिमम छः घंटा, मैक्सिमम सात, ये नहीं कि एट नाइन टेन नहीं पूरा देना है, कुंभकर्ण नहीं बनना है। आपको बता दिया हूँ कि आपको मिनिमम छः भी सो लिए तो काफ़ी है, नहीं तो सात तक जाइए ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपका नींद नहीं पूरता है, ठीक है। तो इतना सोना है आपको, ठीक है। अब देखिए किस सब्जेक्ट को ज़्यादा स्टडी करें, बहुत बड़ा प्रश्न ये भी आप लोगों का रहा है कि किस सब्जेक्ट को ज़्यादा स्टडी करें, ठीक है। तो मैं आपको कह दूं कि जिस सब्जेक्ट में ज़्यादा अंक है, जैसे कुछ ऐसे ऐसे भी सब्जेक्ट होते हैं जिसमें आपको प्रैक्टिकल में भी मार्क्स मिल जाते हैं, ठीक है। तो वैसे सब्जेक्ट को थोड़ा कम भी ध्यान दीजिए कि उसमें प्रैक्टिकल में भी मार्क्स है तो उसमें मिल जाएगा। लेकिन हाँ, जिसमें मान लीजिए सौ सौ मार्क्स का है, मान लीजिए साइंस वाले का मैथ होता है सौ मार्क्स का, हिंदी सौ मार्क्स का और इंग्लिश सौ मार्क्स, तो ये तीनों पे ज़्यादा आपका फोकस होना चाहिए यदि आप अच्छा स्कोर करना चाहते हैं, जिसमें कि सौ में सौ है। आर्ट्स वाले में भी वही है, जिसमें सौ में सौ आ रहा है, प्रैक्टिकल नहीं है, तो उस पर ज़्यादा आपको फोकस करना है थ्योरी वाला पे, ठीक है। उसी तरह से जैसे मान लीजिए अब जो साइंस में भी जैसे आपका ये क्या कहते हैं मतलब कॉमर्स में भी यही हाल है, मतलब जो कि सौ मार्क्स वाला सब्जेक्ट है उस पर आपको क्या करना है, ज़्यादातर फोकस कर लेना है, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि आप एग्जाम में आप बहुत अच्छे मार्क्स ला सकते हैं, ठीक है। तो यह था लास्ट नंबर क्वेश्चन का भी आंसर आपको मिल चुका है। तो I think आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.